हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो स्वागत है आपका एक बार फिर से अनिकेत एनसीईआरटी पे, जिसपे हम कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ने जा रहे हैं। तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये मैं आपको एनसीईआरटी बेस तो नहीं करवा रहा हूँ, ये करवा रहा हूँ मैं आपको जैसे कि आपके IIT JEE examination के लिए, मतलब कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन से। तो कॉम्प्लेक्स नंबर मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ आपके यहाँ पे, जैसे कि ये है आपका कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है। अगर जो फर्स्ट बार देख रहा है लेक्चर वो देख सकता है, लेकिन एनसीईआरटी डिस्कस नहीं होगी, लेकिन एनसीईआरटी में भी इसके कुछ रूल्स फॉलो कर लिए जाएंगे, ठीक है। तो पहली बात, कॉम्प्लेक्स नंबर को फाइंड करने का तरीका क्या होता है। तो कॉम्प्लेक्स नंबर आपको गिवन दिया होता है इस फॉर्म में z is equal to a plus iota b, जहां पे आयोटा b आ जाता है स्टूडेंट्स वहां पे समझ लीजिएगा ये कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो यहाँ पे बेटा क्या होता है कि a आपका क्या होता है, रियल पार्ट होता है, और जो आयोटा होता है इसको आप क्या बोलते हैं, इमेजिनरी पार्ट, इमेजिनरी पार्ट। तो मैंने आपको JEE मेंस के notes भी प्रोवाइड कर लिए थे वीडियोज में, ठीक है। तो ये आपके कॉम्प्लेक्स नंबर होते थे, z आपका a plus iota b, तो यहाँ पे a एक रियल पार्ट होता था और z आपके पास, सॉरी i आपके पास इमेजिनरी पार्ट। बट यहाँ पे आपको i की वैल्यू पता होनी चाहिए, i की वैल्यू अंडर रूट -1 होती है, आयोटा स्क्वायर कितना होता है वो भी आपको पता होना चाहिए, अंडर रूट -1 अंडर रूट -1 तो -1 आएगा। आयोटा क्यूब कितना होगा, तो अब आप under root -1 into under root -1 into under root -1, ये तो क्या हो जाएगा, इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और 1 बन जाएगा, लेकिन अंडर रूट 1 तो ऐसा रह गया, तो ये आपका आयोटा के बराबर रहेगा। तो इस तरह से आप इनको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे आप इन क्वेश्चन को कर सकते हैं। अगर मान लो आपके पास इनवर्स में दे दिया आयोटा रेज टू पावर -1, तो इसको आप ऐसे लिखेंगे 1 upon i, 1 upon i means 1 upon under root -1, ऐसे भी आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे भी इन क्वेश्चंस को कर लिया जा सकता है। अब यहाँ पे नोट करने की बात है, अगर आप कर लेंगे तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूं, जब इफ अगर आपके पास आयोटा रेज टू पावर -n दिया होगा, ये आइडेंटिटी यूज रखिएगा, तब आयोटा ऐसा आपके पास होगा। ये आपके जेई एडवांस का जो जेई मेंस के एग्जामिनेशन होते हैं वहां पे ये फॉर्मूला मैक्सिमम टाइम यूज कर लिया जाता है। आप एक कॉपी बना सकते हैं जिसपे इसको नोट कर सकते हैं। तो मैंने पहले कह दिया कि इस क्वेश्चन को जरूर नोट कर लीजिएगा, ये वाला, ओके। तो ये क्वेश्चन हो गया अब आपका। अब एक छोटा सा एग्जांपल आपको करवा देता हूं मैं यहाँ।
बताया हुआ if iota is equal to under root -1, ये तो आपको वैल्यू याद ही रखनी पड़ेगी स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे आपके पास ये इक्वेशन दी है i raise to power n plus i raise to power n plus 1 i raise to power n plus 2 i raise to power n plus 3 किसके इक्वल होगा। तो यहाँ पे नेचुरल नंबर है ये iota raise to power n। तो आप कैसे फाइंड करेंगे इसकी वैल्यू को? तो स्टूडेंट्स ऐसी क्वेश्चन आई है तो आपने पहले क्या करना है यहाँ पे, तो सॉल्यूशन आप यहाँ पे लिख लीजिए। यहाँ पे अगर मैं इस इक्वेशन से iota raise to power n plus iota raise to power n dot iota लिख सकता हूँ, iota raise to power n iota square लिख सकता हूँ, क्योंकि ये प्लस हो जाते हैं। ऐसी आइडेंटिटी आपको पता होगा a m dot a n is equal to a m plus n होती है, वैसे ही मैंने यूज किया। घबराना मत है ऐसे क्वेश्चन से, और ये आपकी मिसलेनियस में ऐसा क्वेश्चन जरूर होगा, आप देख सकते हो एनसीईआरटी में। ठीक है, तो यहां से iota raise to power n सभी के पास है तो मैं कॉमन ले लेता हूं। पहले के पास 1, दूसरे के पास क्या रहेगा आयोटा रहेगा, तीसरे के पास क्या रहेगा आयोटा स्क्वायर रहेगा, थर्ड के पास क्या रहेगा आयोटा क्यूब रहेगा। अब इनकी वैल्यू आप फाइंड कर सकते हैं, इनकी वैल्यू निकाल नहीं सकते। अब iota raise to power n 1, इसकी अंडर रूट -1 मत लिखिएगा आयोटा। अब आयोटा स्क्वायर की वैल्यू आपको पता है क्या होती है, -1 होती है, यहाँ पे लिखा है अभी। आयोटा क्यूब की वैल्यू क्या होती है आयोटा प्लस आयोटा, तो आयोटा से आयोटा कैंसिल, यहां से ये तो 0 बचा, तो इसके वैल्यू आ गई 0 आंसर। तो ऐसे आप इन क्वेश्चंस को फाइंड कर सकते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर्स के। ठीक है स्टूडेंट्स, तो एक और प्रॉब्लम कर लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2 की। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आपकी स्क्रीन पे जैसे कि क्वेश्चन है, if iota की वैल्यू तो आपको पता है, then दिया हुआ है iota raise to power n plus iota raise to power minus n where n belongs to Z, ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है। जब कभी भी आपके पास iota raise to power minus यहाँ पे n दे दिया तो आपको यहाँ पे पता नहीं है n की क्या वैल्यू है। यहाँ पे तो इजी तरीके से निकाल दिया क्योंकि यहाँ पे क्यूब थी, ऐसी फॉर्मेशन थी, ऐसी फॉर्मेशन आ जाती है तो इसके आपको केसेस करने होते हैं, ऐसे क्वेश्चंस के केस होते हैं। तो ये एक्चुअल में एग्जामिनेशन में आया हुआ था, आपके AIEEE में क्वेश्चन आया हुआ था। तो ये डिवाइड होगा आपका 4 केस में, तो 4 केस करेंगे हम। तो फर्स्ट केस में यहाँ पे कर लेता हूँ केस नंबर 1। तो केस 1 पे पता क्या होता है, n belongs to Z, n किसको कर रहा है बिलोंग टू Z। यहाँ पे मैं क्या कर लूंगा, when When complex number is defined as where n is equal to 4m। क्यों ली यहाँ पे मैंने एक्चुअल में n is equal to 4m ले लिया, where m belongs to z, यहाँ पे m belongs to z, आप कोई भी नंबर ले सकते हो लेकिन आपको सिमिलर नंबर लेना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे सपोज कर लीजिए यहाँ पे मैंने nm लिया होता, लेकिन मैंने यहाँ पे कांस्टेंट ले लिया, यहाँ पे ले लिया मैंने 4m। अगर मैंने 4m लिया तो आगे भी मेरे को वही डिजिट सेम रखनी होगी, ठीक है। तो 4 केसेस हो गए यहाँ पे। तो यहाँ पे आयोटा रेज टू पावर, अब यहाँ पे अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा 4m तो मैं बताता हूँ अभी आगे जब उसका केस आएगा। Iota raise to power n है, ये वैल्यू आपको निकालनी है, तो iota raise to power 4m आ जाएगा, आ जाएगा, आ जाएगा ना, iota raise to power 4m आ जाएगा। फिर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मेरे को कांस्टेंट चाहिए था, तो कांस्टेंट के लिए यहाँ पे आयोटा 4 डॉट आयोटा m बन गया, बन गया। कोई भी कांस्टेंट फंक्शन ले सकते हो आप, लेकिन एक्चुअल में हमेशा इवन नंबर वाला लेना चाहिए। 2 ले लेता तो 2 यहाँ पे छोटा पड़ जाता, इसलिए मैंने 4 की फॉर्मेशन कर ली, क्योंकि 2 तो अंडर रूट -1 ही आ जाता, मतलब -1 ही आता, तो हमें पॉजिटिव को ज्यादा हम प्रेफर करते हैं, इसलिए यहाँ पे कर लिया। तो यहाँ पे मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं। अब मैंने आपको एक आइडेंटिटी बताई हुई थी, अगर आपने नोट रखी होगी किसी ने। आयोटा 4 की वैल्यू क्या होती है? आयोटा 4 की वैल्यू, आयोटा स्क्वायर की होती है -1, तो आयोटा 4 की क्या आएगी? +1, +1 रहेगी नहीं, यहाँ पे आप -1 को मल्टीप्लाई करना पड़ता है, कितने टाइम्स करना पड़ेगा? 4 टाइम्स। तो यहाँ पे ये काट दिए जाएंगे, इसके होंगे तो अंडर रूट में, ऐसा मत समझिएगा, ठीक है, अंडर रूट में 1 का अंडर रूट 1 ही रहता है। तो आयोटा 4 की वैल्यू 1 रहती है, तो यहाँ पे क्या आ गया? Iota raise to power m, ठीक है, iota raise to power m आपके पास एज it is रह गया। तो यहाँ पे अब मैंने जो ये क्वेश्चन है, यहाँ पे क्या है, iota raise to power -n, ये तो आपने निकाल दिया, ये इसके इक्वल है। अब iota raise to power -n किसके इक्वल होता है? 1 upon iota raise to power n, जो अभी आइडेंटिटी लिखाई। यहाँ पे r means है कोई भी कांस्टेंट आपका रिमाइंडर फंक्शन, तो यहाँ पे n भी हो सकता है, ठीक है, रिमाइंडर फंक्शन है यहाँ पे, सोचिए iota raise to power -n, तो ये इसके इक्वल है, आयोटा रेज टू पावर n आ गया, तो plus iota raise to power -n कितना आएगा? 1 upon iota raise to power m के ही इक्वल आएगा, इक्वल ही आएगा, ठीक है। तो यहां से क्या निकल गया आपका फंक्शन की m किसके बराबर है, m is equal to n। Function किसके बराबर है, m is equal to n। तो ये आपका क्वेश्चन रहता है केस नंबर 1, आपने जो डिफाइन कर लिया। अब सेकंड केस है, यहाँ पे कर लेते हैं सेकंड केस।
तो सेकंड केस में यहाँ पे क्या लेना पड़ता है, when n is equal to 4m plus 1, तभी मैंने बोला एक फंक्शन लेना लेकिन उसकी थोड़ी सी वैल्यू को बढ़ा देना है। तो iota raise to power n बिल्कुल सेम करेंगे, iota raise to power 4m plus 1 करेंगे तो क्या आएगा, आयोटा 4 आयोटा m 1 अलग है तो इसको आयोटा ऐसे लिख सकते हैं। इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा सीधे आयोटा, आयोटा 4 की value 1, iota as it is ही रहेगा। क्यों यहाँ पे आयोटा m मैंने ये लिया, अब देखिए यहाँ पे, अब मैं एक आपको अंडरस्टैंडिंग का क्वेश्चन यहाँ पे बताता हूँ, तभी मैंने यहाँ पे नहीं बताया। अब यहाँ पे iota raise to power m था, ठीक है, iota raise to power m था, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी जो गड़बड़ रहती है, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे की, यहाँ पे इतना कर देते हो आप, लेकिन आपको यहाँ पे आप हिम्मत छोड़ देते हो कि क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो। गलती यहाँ पे यहाँ से होती है जो मैंने अभी आपको सामने की। आयोटा रेज टू पावर 4 था, तब मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता था, iota raise to power 4 into m भी तो लिख सकता था। तो ये इसकी वैल्यू क्या आती, 1 raise to power m, 1 की पावर जितनी मर्जी हो जाए उसकी वैल्यू क्या आएगी, हमेशा 1 ही आएगी। तो वैसा ही सिस्टम था यहाँ पे, तो 1 1 वैल्यू आ गई, तो iota raise to power n की वैल्यू क्या आनी थी, 1 ही आनी थी। कैसे, यहाँ पे 1 करना था पुट, यहाँ पे भी 1 आ जाना था, तो यहाँ पे टोटल सम कितना आता इसका, 1 + 1 is equal to 2 आता आंसर। तो ऐसे फाइंड करना है हमेशा क्वेश्चन को, अभी मैंने यहाँ पे आपको बताया। अब ये आपने 4m के साथ इकट्ठे इसको जोड़ देना है, ये मैंने आपको अभी बता दिया, ठीक है। इसके साथ जब इसको करेंगे तो यहाँ पे 1 raise to power m iota आ जाएगा, ठीक है, 1 रेज टू पावर m, तो इसका जो आंसर आएगा ये आयोटा आ जाएगा। अब आयोटा इनवर्स n कैसे फाइंड करेंगे, 1 upon iota raise to power n, iota raise to power n आपने 1 अपॉन आयोटा निकाला। अब 1 अपॉन आयोटा किसके बराबर होता है, पता है किसी को, पता है? ये भी एक क्वेश्चन है, 1 अपॉन आयोटा किसके बराबर होता है, पता है किसी को तो बता सकता है अभी। देखिए इसको मैं आयोटा इनवर्स लिख लेता हूं। आयोटा आपको पता है आयोटा की वैल्यू क्या आती है, under root minus 1, that is your is equal to the minus iota. तो ये जो अगर ऐसा केस आए 1 अपॉन आयोटा आपका किसके बराबर होता है, माइनस आयोटा के बराबर होता है, ठीक है जी। तो ऐसे आपका ये क्वेश्चन हो जाएगा। तो यहाँ पे iota raise to power n की वैल्यू निकाल दी आपने, क्या निकाली, आयोटा, इसकी वैल्यू प्लस यहाँ पे क्या आई, negative iota is equal to 0, यहाँ पे आपके पास आंसर आ गया। अब घबराइएगा मत कि iota raise to power inverse की वैल्यू कैसे आई इसकी। अब आपको जो मैंने ऊपर क्वेश्चन लिखाया था वहां पे लिखाया था 1 अपॉन आयोटा, 1 अपॉन आयोटा की वैल्यू क्या है, under root minus 1, under root minus 1 को अगर मैं ठीक है, ये आया इसका। अगर मैं यहाँ पे ऊपर -1 लगा लेता और अंडर रूट -1 लगा लेता तो कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा। यहाँ पे ये इसको क्या करेगा, काट लेगा, क्या आएगा आपके पास, अंडर रूट -1 ही आएगा, कोई फर्क पड़ा? तो यहाँ पे इसलिए आपका क्या आएगा, माइनस आयोटा आ गया। अब यहाँ पे नेगेटिव साइन क्यों लगाया, यहाँ पे नेगेटिव साइन आपको खुद लगाना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पे मैंने लिखा नेगेटिव साइन। ठीक है, तो ऐसे ये निकला, घबराइएगा मत कि कैसे ये क्वेश्चन आपके यहाँ पे आ गया। ओके, तो ये अलग अलग पार्ट थे। तो केस अगर आपको जो नेक्स्ट होगा वो भी आपको खुद करना होगा, जैसे कि आपके पास 4m + 2, क्योंकि यहाँ पे चार केसेस पे डिपेंड करता है। और मैं सीधे बता दूंगा आयोटा रेज टू पावर n की वैल्यू क्या आएगी, क्या आएगी आयोटा रेज टू पावर आप 4m + 2 भरेंगे तब इसकी वैल्यू क्या आएगी। मेरे को तो सीधे एज it is पता है इसकी आयोटा स्क्वायर आ जाएगी वैल्यू, क्योंकि फर्स्ट की कितनी आई थी, आयोटा की आई थी, तो इसकी आयोटा स्क्वायर आएगी। आयोटा स्क्वायर कितना होता है आपका, -1, तो आयोटा इनवर्स -n क्या आएगी, 1 upon iota raise to power n, इसकी भी क्या आएगी -1, तो इसकी वैल्यू डिपेंडेंट कहाँ कर रही है, -2 की। अब फोर्थ केस है उसको भी आप कर सकते हो, जैसे कि 4m + 3, ऐसे 4 केसेस करने चाहिए। लेकिन इन अकॉर्डेंस your question आपके पास ये वैल्यू इस पोजीशन पे लाई करके मेरे को पता लग गई है। तो अब आप इसके जो करेक्ट आंसर है वो आपको फाइंड करना है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे 3 पॉइंट्स आपके पास निकल रहे हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट होगी, लेकिन हमेशा 4 केस जरूर करने हैं। ठीक है, तो ये थी आपके Complex Number के कुछ बेसिक कंसेप्ट्स जो जनरल इंट्रोडक्शन के हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं कुछ और अच्छे टॉपिक करवाऊं तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, लेकिन आज के लिए इतना ही बढ़िया है, इतना ही टॉपिक करेंगे हम। तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप मेरे आने वाली नई वीडियो के अपडेट देख सकें। लेकिन मैंने एनसीईआरटी के पर्पज से मैं यहाँ पे बिल्कुल नहीं करवाऊंगा, यहाँ पे ओनली मैं JEE advance की बुक का ही सॉल्यूशन आपको बताऊँ। यहाँ पे मैंने इसलिए बताया क्योंकि यहाँ पे कुछ +1 के स्टूडेंट है जिनको एक्चुअल में इनके बारे में अभी तक नॉलेज नहीं है, इसलिए मैंने उनको ये टॉपिक बताया। लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम इन टॉपिक्स पे गलती करते हैं। तो पहली बात, एक्सरसाइज को जरूर सॉल्व कीजिएगा और आपको हैंड रिटन notes भी प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। ओके, कर दिए जाएंगे नहीं मतलब कर दिए गए हैं। तो अलविदा दोस्तों।
ये रहा उस वीडियो का लिंक जहां पे आपको notes प्रोवाइड कर दिए गए हैं। तो अलविदा दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा।